हेलो एवरीवन, इस वीडियो में हम सीखेंगे लॉज ऑफ exponents का रूल नंबर एट। कोई नंबर है ए और इसकी पावर है x upon y, तो इस नंबर को हम रूट में लिख सकते हैं और इसकी पावर में से ऊपर वाला नंबर हम इसके ऊपर लिखेंगे ए की पावर x और नीचे वाले नंबर का हम रूट लगा देंगे y। इस रूल को हम रिवर्स में भी यूज़ कर सकते हैं। एग्जाम्पल है 25 की पावर टू बाई थ्री, तो 25 को हम रूट में लिखेंगे और पावर में जो नंबर ऊपर है उसे हम इसके ऊपर लिखेंगे, मतलब 25 की पावर टू, और नीचे वाले नंबर का रूट लगा देंगे। ये हो जाएगा 625 और ये थ्री सेम। दूसरा एग्जाम्पल हम देखते हैं इसके रिवर्स ऑर्डर में। माना टू की पावर है सिक्स और इसका स्क्वायर रूट लगा हुआ है। इसे सॉल्व करने के लिए हम टू के ऊपर जो नंबर लिखा है वो हम इस पावर में ऊपर ही लिखेंगे, सिक्स और डिवाइड में लिखेंगे टू। सिक्स बाई टू को सॉल्व करेंगे, आ जाएगा टू की पावर थ्री, टू की पावर थ्री एट। थर्ड एग्जाम्पल है एट और इसके रूट में है थ्री। यहाँ पर एट की पावर कुछ नहीं है तो हम वन मान सकते हैं और इसे सॉल्व करेंगे तो जो एट के ऊपर लिखा है वो हमें पावर में ऊपर लिखना है वन और इसके डिवाइड में आ जाएगा थ्री। एट को हम टू की पावर थ्री लिख सकते हैं और पूरे की पावर लगी हुई है थ्री, इसके ऊपर ये वन बाय थ्री सेम। और पावर के ऊपर जब भी पावर होती है तो आपस में मल्टीप्लाई हो जाती है, तो three into one by three, three से थ्री कैंसिल हो जाएगा, यह जाएगा टू की पावर वन मतलब टू। Thank you.